नमस्कार, सभी को राजकीय महाविद्यालय झाड़ोल के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे बीए प्रथम वर्ष सोशियोलॉजी। पिछले अध्याय में हमने जाना था समाजशास्त्र का विकास क्रम। इसके अंतर्गत आज हम जानेंगे भारत में समाजशास्त्र का विकास। भारत में समाजशास्त्र का विकास कब से प्रारंभ हुआ, किस ऊंचाई तक पहुँचा, इस सब के बारे में किन किन विद्वानों का इसमें मुख्य रूप से योगदान रहा है, इन सबको आज हम इसमें चर्चा करेंगे। भारत में समाजशास्त्र के विकास की जब बात आती है तो राधा कमल मुखर्जी का नाम सर्वप्रथम इसमें निकल कर आता है। Radha Kamal Mukherjee sociology of Indian sociology सत्रह सौ उन्नीस सौ उन्यासी के अनुसार भारत में समाजशास्त्र के विकास की प्रक्रिया लगभग बीसवीं सदी के प्रारंभ में, विशेषतः हम मान सकते हैं कि 1920 से 1940 के बीच में इसका प्रारंभ हुआ, जिसमें कई विद्वानों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भारत में तत्कालीन कुछ ब्रिटिश प्रशासकों द्वारा भारतीय सामाजिक परिदृश्य से संबंधित क्या और क्यों के प्रश्नों का उत्तर देने के लिए तेज़ी से समाजशास्त्र विषय का विस्तार व जानकारी करना प्रारंभ किया। बुद्धिजीवियों ने इन जानकारी के आधार पर किए गए विश्लेषणों को व्यक्तिनिष्ठ माना तथा वे इसे वस्तुनिष्ठ बनाना चाहते थे। उसके बाद में सन सत्रह सौ तिरासी व उसके बाद के वर्षों में बंगाल में आर्थिक संगठन का पुनर्गठन हुआ, जिसके कारण जमींदारों का एक प्रबुद्ध वर्ग पैदा हुआ, जिसने सामाजिक विकास तथा नए सिद्धांतों में अपनी रुचि दिखाना प्रारंभ किया। उसके पश्चात अंग्रेज़ी शिक्षा तथा पाश्चात्य संस्कृति के विस्तार के कारण भारत में एक अलग प्रबुद्ध वर्ग का प्रादुर्भाव हुआ, जो भारतीय समाज को वस्तुनिष्ठता तथा तार्किकता के आधार पर समझना चाहता था। कुछ भारतीय बुद्धिजीवी समाज सुधारकों के द्वारा रूप में उभरे, जिन्होंने प्राप्त नए ज्ञान के आधार पर समाज सुधार प्रस्तावित किए। उन्हें शासक वर्ग से भी पूर्ण सहयोग मिला, क्योंकि वे इन सुधारों के विरुद्ध नहीं थे। फिर आता है भारतीय समाज सुधारकों व विदेशी शासकों के बीच में अंतर्विरोध पैदा होने लगे, क्योंकि इन बुद्धिजीवियों द्वारा प्रस्तावित समाज सुधार के मार्ग में कुछ शासकीय नीतियां बाधा बनी हुई थी, जिसके कारण से वे ये सब नहीं चाहते थे। उसके बाद में आता है समाज के बारे में नए ज्ञान तथा कुछ तथ्यों की व्याख्या देने के कारण कुछ बुद्धिजीवी अग्रणी समाजशास्त्रियों के रूप में उभरे, किंतु इनका दृष्टिकोण ब्रिटिश शासकों के दृष्टिकोण से मेल नहीं खाता था, जैसे जाति प्रथा के संबंध में। तो इन्होंने अपनी अलग नीति अपनाई। इसके बाद में आता है फिर उन्नीसवीं सदी के बाद वृहद अंतर्विरोध व भारतीय सामाजिक व राजनीतिक परिप्रेक्ष्य के बढ़ते बदलाव के कारण भारतीय बुद्धिजीवियों ने भविष्य के बारे में सोचना प्रारंभ कर दिया कि भारत का भविष्य क्या होगा, भारत का समाजशास्त्र कैसा होगा, क्या जो पश्चिम में समाजशास्त्रियों के जो द्वारा जो अवधारणाएँ दी गई हैं, क्या जो पश्चिम का समाजशास्त्र है वह भारत में भी लागू होता है या भारत का अपना अलग से समाजशास्त्र है। तो इन सब के बारे में बुद्धिजीवियों में एक अंतर्विरोध चलता रहा। इसके बाद प्रथम महायुद्ध जब 1914 से 1918 के बाद में भारतीय बुद्धिजीवियों ने औपनिवेशिक ताकतों की स्थिरता व शक्ति को समझा, व उनमें से कुछ पुरोगामी व्यक्तियों ने तत्कालीन सामाजिक स्थिति ऐसी क्यों है, भविष्य में कैसी स्थिति होगी और उसे कैसे होना चाहिए, इन संबंध में विद्वानों ने अब सोचना प्रारंभ किया, जिसके परिणाम स्वरूप भारतीय समाज जिसमें 1920 से 1940 के बीच में कई पुरोगामी समाजशास्त्री उभर कर सामने आए हैं, उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि इस प्रकार है। क्योंकि उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में शासन था। ईस्ट इंडिया कंपनी के एजेंटों ने भारत में विभिन्न भागों में भारतीय समाज के बारे में जानकारी एकत्रित की। हेस्टिंग ने हिंदू व मुस्लिम कानूनों की सापेक्ष एक कुंडली तैयार की। जिला गजेटियर्स व जनगणना के प्रतिवेदन तैयार किए गए, जिनमें लोगों की आर्थिक, उनकी सामाजिक स्थिति का वर्णन किया गया। ईसाई मशीनरियों व अंग्रेजी प्रशासकों ने संकलित जानकारी की इस प्रकार से व्याख्या की, जिससे शासकीय नीतियों पर उसका प्रभाव पड़ने लगा। कुछ विद्वानों ने जमींदारी प्रथा तथा ग्रामीण समुदाय की आत्मनिर्भरता व स्वशासन का अध्ययन करना प्रारंभ किया। ग्रामीण समुदायों के ढांचे तथा कार्यों में पाई जाने वाली विभिन्न क्षेत्रीय विविधताओं के बारे में इतिहासकारों और मानव शास्त्रियों में के मध्य में एक नई प्रकार की बहस प्रारंभ हो गई। अंग्रेजों ने संपूर्ण देश तथा ग्रामीण समुदायों के लिए एक ही आर्थिक ढांचे का निर्माण किया। उन्हें हिंदू समाज पर जाति प्रथा का अत्यधिक प्रभाव नजर आया। भारतीय बुद्धिजीवियों की रुचि अपने भूतकाल से हटकर के अंत सांस्कृतिक स्थिति की ओर परिवर्तित हो गई। और हम ये कह सकते हैं कि ये पुरोगामी समाजशास्त्रियों के द्वारा भारतीय समाज व सामाजिक संस्थाओं की व्याख्या की गई। अंग्रेजी शासकों के द्वारा की गई व्याख्या में हमें बहुत कुछ अंतर देखने को मिला।
इससे भारतीय विद्वानों की मान्यता में बदलाव आया। सामाजिक वास्तविकताओं को समझने की उनकी जो विधि इन पुरोगामी समाजशास्त्रियों के द्वारा जो अपनाई गई थी, वह पाश्चात्य पद्धति की नकल नहीं थी। सन 1950 के दशक में समाजशास्त्रियों, जिनमें आर के मुखर्जी को आधुनिक कहा जाता है, वह उनसे बिल्कुल भिन्न थी। अधिकांश पुरोगामी समाजशास्त्री राष्ट्रवादी थे, किंतु वे राजनीति में सक्रिय नहीं थे। इनमें से अधिकांश बंगाली थे, किंतु कुछ बॉम्बे के निवासी भी थे। ये लोग समाजशास्त्र की ओर विभिन्न विषयों से आए थे। उन्होंने अनुसंधान हेतु भिन्न भिन्न विधियों का समाजशास्त्र में प्रयोग किया तथा भारतीय समाज के विभिन्न आयामों पर बल दिया। इसके अंतर्गत हम एस टी केतकर, जिन्होंने history of caste in India 1909 में लिखी थी, इसके बाद में B N Dutt studies in Indian social polity उन्नीस में दी थी। इसी प्रकार K P Chattopadhyay urban working classes उन्नीस में दी थी। Vinay Kumar Sarkar the positive background of Hindu society 1914 में दी। G S Ghurye caste class caste and race in India उन्नीस में दी। एक एक कुमारा स्वामी डांस ऑफ़ शिवा 1948 में। Radha Kamal Mukherjee the dynamics of morals उन्नीस सौ बावन में। डीपी मुखर्जी, इन्होंने अपनी पुस्तक डाइवर्सिटीज उन्नीस सौ अट्ठावन में दी। ये अनेक भारतीय समाजशास्त्री हुए हैं जिन्होंने भारतीय समाजशास्त्र को समृद्ध बनाया है और उसके विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। धन्यवाद।